नमस्कार दोस्तों, Technical Prateek इस का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों स्मार्टफोन्स में तो हम लोग अच्छे अच्छे गेम खेलते हैं, बहुत ही अच्छा अच्छा गेम अभी आ गए 1 GB या फिर 2 GB का। तो स्मार्टफोन्स तो अच्छा गेमिंग में आपको कुछ मतलब लैग नहीं रहता है, बहुत ही अच्छा प्रोसेसर के साथ आता है। बट ये चीज थोड़ा उल्टा आ जाए तो स्मार्टफोन्स के लिए गेम नहीं, गेम के लिए स्मार्टफोन्स आ जाए तो। जी हो दोस्तों, मैं आज मैं आपको बताने वाला हूँ PUBG वाले गेमिंग स्मार्टफोन्स के, जो कि बहुत ही जल्दी इंडिया में लॉन्च होने वाला है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज। तो अगर मैं बात करूं गेमिंग स्मार्टफोन्स का, तो ऐसे बहुत सारे कंपनीज हैं आपको गेमिंग स्मार्टफोन्स प्रोवाइड करते हैं। थोड़ा पीछे का बात करें तो हम लोग फोन यूज करते हैं कॉल के लिए, कैमरा के लिए, या फिर वीडियो कॉलिंग के लिए, या फिर आपका कुछ ऑफिशियल वर्क के लिए। लेकिन अभी आ गया गेम ट्रेंडिंग में है PUBG या फिर फोर्टनाइट या फिर लीग ऑफ लेजेंड्स, जो कि आपको अच्छा अच्छा कंपनी, जैसे हम बात करें तो MI का black shark 2 या फिर आपका नूबिया का रेड मैजिक 3 या फिर Asus का ROG Republic of gamers, ऐसे बहुत सारे स्मार्टफोन्स जो कि गेम के लिए प्रोवाइड करते हैं। तो PUBG भी एक तो स्मार्टफोन्स बनाने वाला है, क्योंकि इसका जो PUBG इतना ट्रेंडिंग लिस्ट में चल रहा है, तो इनका जो पेरेंट कंपनी है Tencent, वो प्लान कर रहा है कि कुछ एक तो स्मार्टफोन्स लाने के लिए इंडिया में, जो कि बेहतर गेमिंग आपको दे सकता है। और जो स्मार्टफोन्स जो Asus और black shark 2 के थ्रू से। अगर हम बात करते हैं गेमिंग स्मार्टफोन्स का, तो इधर आपको बहुत सारे स्मार्टफोन्स तो मिलते हैं, लेकिन उसमें अगर हम बात करें प्रोसेसर का, तो प्रोसेसर लेटेस्ट ही मिलने वाला है। अभी लेटेस्ट चल रहा है स्नैपड्रैगन का 855 या फिर आपका मीडियाटेक का P90। लेकिन प्रोसेसर के मामले में, गेमिंग के मामले में स्नैपड्रैगन बेटर रहता है। अगर हम बात करते हैं रैम एंड रोम का, तो गेमिंग स्मार्टफोन जो ये लॉन्च करने वाला PUBG वाला गेमिंग स्मार्टफोन, वो रैम तो आपका 12 GB या फिर 10 GB होने वाला है। अगर हम बात करते हैं आपका जो रोम का, तो आपको 64 GB या फिर 128 GB मिल जाएगा। बात करते हैं ऐसे कुछ कंपनीज का जो कि गेमिंग स्मार्टफोन्स इंडिया में लाने वाले हैं PUBG के साथ मिलके, तो Asus के साथ भी डील कर रहा है PUBG की हमारे साथ कुछ काम करने के बाद Tencent के नाम से एक तो फोन आ जाए, या फिर आपका Razer black Razer 2 या फिर आपका Nubia के साथ भी कुछ प्लान कर रहे हैं। अगर हम बात करते हैं गेमिंग स्मार्टफोन्स का, तो इधर आपका परफॉर्मेंस अब ज्यादा रहता है, परफॉर्मेंस का स्पीड आपको ज्यादा ऑप्टिमाइज जितना अच्छा होगा, प्रोसेसर जितना ऑप्टिमाइज होकर आएगा, आपको गेमिंग बहुत ही अच्छा मतलब क्या अच्छा परफॉर्म करेगा आपका फोन में। इसमें अगर हम बात करते हैं गेमिंग का, तो गेम अगर आप एक सिंपल फोन में खेलते हैं गेम, तो उसमें तो आपका हीट होता है फोन। लेकिन वो जो गेमिंग स्मार्टफोन्स में है उधर आपको कुछ नया टेक्नोलॉजी देखने को मिलता है, जैसे कि लिक्विड कूलिंग या फिर एक तो फैन लगा रहता है अंदर का, जैसे नूबिया का रेड मैजिक 3 है, और अंदर में फैन लग के आपको मतलब आपका जो फैन लगता है तो आपको फोन का अंदर ही अंदर बूस्ट करते हैं, या फिर आपका फोन को थोड़ा ठंडा रखता है। गेमिंग में आपका फोन हीट ज्यादा नहीं होता है।
अगर हम बात करते हैं एक्स्ट्रा कंट्रोल्स का, तो एक्स्ट्रा कंट्रोल्स तो होना चाहिए, लेकिन अगर हम एक तो सिंपल फोन में गेम खेलते हैं तो हम लोग स्क्रीन को लेके गेम खेलते हैं। अगर एक्स्ट्रा कंट्रोल बात करें तो आपको इधर एयर ट्रिगर बटन या फिर प्रेशर बटन या फिर जॉयस्टिक भी लगना चाहिए आपका फोन में, लेकिन आपका फोन को अच्छा से मतलब गेमिंग जैसे लगेगा और आपका एयर ट्रिगर रहेगा तो आप ऊपर से भी कंट्रोल कर सकते हैं। और अगर हम बात करते हैं डिस्प्ले का, तो डिस्प्ले आपको हाई रिफ्रेश रेट डिस्प्ले मिलना चाहिए, क्योंकि आपका गेमिंग में जितना डिस्प्ले क्लैरिटी के बात करें तो जितना अच्छा रहेगा तो आपको परफॉर्मेंस उतना ही बेटर लगेगा। अगर हम बात करें डिस्प्ले का, तो इधर आपको 90 हर्ट्ज या फिर 120 हर्ट्ज वाला डिस्प्ले मिलना चाहिए। तो एक तो कंप्लीट पैकेज देने वाला है PUBG, बहुत ही जल्दी आपको इंडिया में आ जाएगा। अगर ये आपका फोन में प्री इंस्टॉल्ड PUBG या फिर फोर्टनाइट लीग ऑफ लेजेंड्स आ गया तो आपको अच्छा बेहतर आपको गेमिंग प्रोवाइड करेगा। और एक तो बात मैं बोल देता हूँ, Asus जो ROG या फिर black shark 2 वो गेमिंग स्मार्टफोन है, लेकिन ये PUBG बोल रहा है कि हम लोग PUBG वाले गेमिंग स्मार्टफोन बने, मतलब PUBG या फोर्टनाइट जो Tencent कंपनी है वो PUBG और फोर्टनाइट या फिर लीग ऑफ लेजेंड्स का भी 90% पार्ट Tencent संभालता है। तो इन्होंने मिलके ये तीनों मतलब गेम को ज्यादा ऑप्टिमाइज करने वाले अपना फोन में। ऑप्टिमाइज करने से आपको गेमिंग परफॉर्मेंस और जो गेमिंग फोन से उससे बेटर आपको देखने को इधर मिल जाएगा। अगर हम बात करते हैं PUBG का, तो बहुत सारे कंट्रीज में PUBG तो बैन हो गया है, इंडिया में भी आपको कुछ टाइम लिमिट रहता है गेम खेलने के लिए। लेकिन अगर ये फोन आ गया PUBG वाला गेमिंग स्मार्टफोन, तो ये PUBG अगर बैन हो गया, क्या ये फोन भी बैन हो जाएगा? क्या पता, कुछ नहीं, लेकिन इसका बहुत ही जल्दी आने वाला है और Asus के साथ लगता है ये आ जाएगा, लेकिन डिपेंड करता है आपका बैटरी कितना देता है। लेकिन Asus का जो अभी लेटेस्ट निकला Zenfone 6Z gaming smartphones नहीं होके भी आपको 5000 mAh battery देता है फ्लैगशिप ग्रेड में। तो बैटरी इधर क्या देता है पता नहीं, देखेंगे, अच्छा कुछ देगा तो अच्छा होगा। और डिपेंड करता है कूलिंग मैकेनिज्म का और कितना ऑप्टिमाइज कर सकता है Tencent, वो आपको डिपेंड करता है। ऑप्टिमाइज जितना अच्छा रहेगा परफॉर्मेंस आपको अच्छा इतना बेटर देखने को इधर मिल जाएगा। अगर हम बात करते हैं कुछ फोन का बारे में, तो आपको इधर डिजाइन तो ऐसा कुछ देखने को नहीं मिलेगा, थोड़ा गेमिंग पीछे तरफ गेमिंग का डिजाइन रहेगा। 48 + 5 मेगापिक्सल कैमरा रहने वाला है। फ्रंट में आपको 32 मेगापिक्सल का सेल्फी भी मिलने वाला है। जो 32 मेगापिक्सल सेल्फी रहेगा उधर आपको अंडर डिस्प्ले कैमरा मिल जाएगा। ये नया टेक्नोलॉजी जो कि ओप्पो लाने वाला है। उसके बाद Tencent भी यूज करने वाला अंडर डिस्प्ले कैमरा टेक्नोलॉजी, तो अच्छा है। और प्राइसिंग का अगर बात करें तो प्राइसिंग एग्रेसिव रखेगा, क्योंकि गेमिंग स्मार्टफोन्स 34 से 32 लाख से लेके अच्छा अच्छा गेमिंग स्मार्टफोन है। नूबिया का रेड मैजिक 3 है, black shark 2 है, तो प्राइसिंग आपको इधर 30 से 32 का अंदर मिल जाएगा। अगर ये आ गया इंडिया में तो बहुत ही अच्छा बात है। जो PUBG के फैंस है तो PUBG के लिए स्मार्टफोन भी खरीद लेंगे, क्योंकि PUBG पागल कर दिया है सबको। तो दोस्तों बस ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर कर देना और इसी बने मेरे साथ बोल रही है बात मत। जय।